The question is why mica is used in electrical and electronics industry? मतलब कि माइका है, वो हमारा electrical और electronics industry में क्यों use होता है मुझे जहले कीकशर्प्रेप्ट को समझते को समझते, तो ऐसे कीकशर्प्रेप्ट होता है, माइका क्या होता है माइका इक बहुत ही शाइनी सिलिकेट मिनराल होता है, ठीक है और इसमें क्या होगा इसकी जो composition होगी वो layered होगी लेयर मतलब होगी एक layer, दो layer, तीन layer मतलब परतों में होती है अब बात कर रहे हैं तो इसको use कहां से करते हैं तो use इसको ऐसे करते हैं electrical और thermal insulator के रूप में insulator हम own substances को बोलते हैं जो कि अपने through, यहां पर क्या लिका thermal ठीक है, thermal मतलब अपने through heat को पास नहीं होने देगा और electrical मतलब होता है कि अपने through यह electricity को पास नहीं देगा, ठीक है अब इसका reason क्या है कि यह electrical और electronics industry में use होता है तो सबसे पहला है कि इसका जो dielectric strength होता है बहुत जादा होता है, फिर दूसरा है कि इसका जो power loss factor होता है वो भी हमारा कम होता है और तीसरा कि यह electricity light और moisture से highly resistance होता है, मतलब कि electricity light और moisture इसे ज़्यादा जल्दी effect नहीं कर पाती है So I hope you have understood this question, thank you and best of luck